हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम jQuery के अंदर फेडिंग देखेंगे कि किस तरह से हम एलिमेंट को फेड कर सकते हैं, यानी कि गायब कर सकते हैं, ब्लर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको सिंटेक्स बताऊंगा, उसके बाद हम डायरेक्ट प्रैक्टिकल करेंगे हमारे कोड एडिटर में। तो jQuery fading method क्या है ये? With jQuery you can fade element in and out of visibility, यानी कि आप कोई भी एलिमेंट की इन या आउट को विजिबिलिटी को कंट्रोल कर सकते हो by using fading method. Next है, इसके अंदर कौन से कौन से फेडिंग है। पहला है fade in, fade out, fade toggle and fade to. अब ये चारों चीज़ है क्या वो मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। जस्ट आप देख लीजिए क्या क्या फेड के मेथड है। फेड इन देख लीजिए तो आपको fade out, fade fade toggle और फेड टू तीनों समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम सेलेक्टर चूज करेंगे, उसके अंदर फेड इन लगाएंगे, स्पीड एंड कॉल बैक, ठीक है। अब ये सेलेक्टर क्या है, देखिए यहाँ पर। तो सबसे पहले हमने एक बटन लिया, उस बटन के क्लिक पे हमें ये वाला जो डिव है उसको फेड इन करना है, ठीक है। सेम एक डिव और है, उसके मतलब उसके अंदर हमें फेड इन स्लो करना है। फिर एक तीसरा डिव है, उसके अंदर हमें फेड इन तीन हज़ार की स्पीड से चलाना है, मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो ये तीन तीन चीज़ें होती है। एक तो नॉर्मल होता है फेड इन, एक होता है स्लो और एक होता है स्पीड से कम होना। तो तीनों चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। और ये जो मैंने बताया फेड इन का, फेड स्लो और तीन हज़ार, ये चारों में सेम है, ठीक है। बस यहाँ पर फेड टू लगाना है, फेड टॉगल लगाना है, फेड आउट लगाना है, बाकी सब सेम है। तो अभी डायरेक्टली चलते हैं हमारे कोड एडिटर में और प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो ये मैं आ गया मेरे कोड एडिटर में। तो यहाँ पर सबसे पहले एच टी एम एल का सिंपल कोड लिखा है और उसके बाद बॉडी के अंदर मैंने एक पैराग्राफ टैग लिखा है हेलो jQuery, और उसके अंदर मैंने एक बटन लिया है फेड, जिस पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे डब्बे यानी कि बॉक्सेज है वो फेड होंगे। उसके बाद तीन डिव लिए मैंने, एक दो तीन, ठीक है, तीन डिव लिए और तीनों का मैंने स्टाइल यहाँ पर लिख दिया ताकि टाइम वेस्ट ना हो। तो तीनों डिव लिया है, div one, div two, div three. मैंने क्या किया, तो इनको विड्थ दी है, हाइट दी है और डिस्प्ले नन रखा है, ठीक है। और नेक्स्ट हम अलग अलग डिव को अलग अलग कलर दे दिए हैं, ठीक है। और अभी देखिए, और सब बाद में हम आते हैं jQuery के अंदर। jQuery के अंदर सबसे पहले आपको सी डी एन डालना है jQuery का, और सी डी एन कहाँ मिलेगा मैंने आपको पहले भी बताया है, गूगल पे जाके ये वाला सर्च करिए सी डी एन जी एस और वहाँ पर jQuery लिखिए, आपको सी डी एन मिल जाएगा। नहीं तो सबसे पहले क्या करना है, आपको ये बटन को ग्रैब करना है, उसके क्लिक पे हमें फेड वाले जो मेथड है उनको परफॉर्म करना है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले मैं लिखता हूँ डॉलर, बटन को ग्रैब करना है तो डायरेक्टली बटन, उसके क्लिक पे एक फंक्शन चलेगा और उस फंक्शन के अंदर मुझे क्या करना है, ये वाले डिव को टारगेट करना है, ठीक है। तो इस डिव को टारगेट किया और यहाँ पर डॉलर हैश कंट्रोल we, क्या करूँ इस पर मैं फेड इन करता हूँ, ठीक है, फेड इन करता हूँ। फेड इन किया तो ये डिव वन के अंदर फेड इन लग चुका है, ठीक है, नॉर्मल फेड इन होगा। अभी अभी मुझे क्या करना है, ये डिव टू को क्या करना है, स्लो करना है। फेड इन के अंदर ही मुझे क्या करना है, इसको स्लो करना है। तो इसको वी करूँगा तो मेरा डिव टू जो है वो क्या होगा, फेड इन के अंदर स्लो में होगा, ठीक है, थोड़ा सा धीरे फेड होगा। नेक्स्ट डिव जो थ्री है उसको मैं स्पीड दे देता हूँ कि कितनी स्पीड से वो कम होगा, ठीक है। कंट्रोल एस किया, मेरे ब्राउज़र में आऊँगा, इसको मैं करूँगा तो ये देखिए हुआ। वापस मैं रिफ्रेश करता हूँ, वापस मैं इसको क्लिक करूँगा, ये देखिए ये तुरंत आ रहा है ब्लैक वाला, ये वाला थोड़ा स्लो आ रहा है और ये तीन सेकंड के बाद आ रहा है। वापस से देखिए, ठीक है। अभी सेम फेड आउट के लिए भी होता है और यहाँ पर लिखना है आपको आउट, यहाँ पर भी लिखना है आउट, यहाँ पर भी लिखना है आउट, ठीक है। यहाँ पर आके आपको इसको अनकमेंट करना है, ठीक है। सबसे पहले हमको डिस्प्ले रखना है, तो अभी मैं करूँगा तो ये देखिए गायब हो गया। वो जो ब्लैक वाला था वो तुरंत गायब हो रहा है और ग्रीन वाला थोड़ा हल्के में जा रहा है, स्लो जा रहा है, और ये वाला तीन सेकंड बाद जा रहा है, एक दो तीन, ठीक है। ये हो गया फेड आउट। अभी करते हैं फेड टू। फेड टू में क्या होगा, फेड टू में सिर्फ आपको यहाँ पर उसकी ओपेसिटी लिखनी है, यानी कि वो स्लो होगा और 0.19 हो गया, ठीक है, मतलब इतना ब्लर हो जाएगा। और इसको मैं कर देता हूँ 0.5, इसको मैं कर देता हूँ स्लो ही होगा, आ, इसको मैं कर देता हूँ 0.4। अभी देख, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर लिखना है फेड टू, ठीक है, तीनों में लिखना है फेड टू, इसमें भी लिखना है फेड टू। इतना किया, कंट्रोल एस किया, ब्राउजर में चलेंगे, यहाँ पर फेड पे क्लिक करूँगा तो देखो हल्का सा ब्लर हो गया, ठीक है। वापस क्लिक करूँगा, ये देखो ब्लर हो गया, दिख रहा है। वापस रिफ्रेश, ब्लर हो गया। अभी सेम आता है टॉगल के लिए। टॉगल के लिए क्या करेंगे हम, टॉगल के लिए कुछ नहीं, बस यहाँ पर आपको टॉगल लिखना है, यहाँ पर आपको टॉगल लिखना है, ठीक है, तीनों में टॉगल लिखना है, लिख दिया। कंट्रोल एस, ब्राउज़र में जाएंगे, ये देखिए गायब हो गए। अभी इसी बटन को मैं क्लिक करूँगा, वापस आ गए, गायब हो गए। ये थोड़ा टाइम ले रहा है क्योंकि तीन सेकेंड डाला है, वापस क्लिक करूँगा, वापस आ गए, ठीक है। तो इस तरह से हम jQuery के अंदर हमारा fade in, fade to, fade out, fade toggle, हम फेडिंग वाले जो मेथड है वो इस तरह से करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली सिंटैक्स है। अगर आपको वीडियो नहीं समझे तो एक बार वापस से देख लीजिए, ठीक है। तो jQuery के अंदर फेडिंग मेथड में इतना ही था। Thank you.